बिहार में 40 लोग सभा सीटों में 19 लोग सभा सीटों पर मद्दान हो चुका है और 6 मई को बिहार के 5 लोग सभा सीटों पर मद्दान होना है इन लोगसभा जिन पाच लोगसभा सीटों पर मदान होना है उनमें मुझपरपूर, सारन, हाजीपूर, सीतामरी और मधुवनी भी है सारन की सीट काफी important है हमारे साथ है बात करने के लिए बिहार के वरिश्पतकार हैं दिन से हम हर एक सीट की जानेंगे कि हर सीट पर क्या गन्ना है और किस तरीके की वहां के रानीती है फिलाल इन दिन जी ये बताईए कि सबसे important सीट जो अगर हम देखते हैं तो सारन की सीट काफी important लालू परसाथ की सीट रही है और माना जाता है कि यहीं से उनका रातिनिक सब्ड़ में शुरू हुआ तो वहां से उनके संधी चंद्रिकार राया है कितना बड़ा वहां पर टकर है राजीपतार रोड़ी में और चंद्रिकार राय में टकर तो दोनों में बराबरी की है पर शननीत की बात है। चंद्रु कार राइ बहुत पीछे हैं। चंद्रइकार राइक आप संसाधन नहीं है। या संसाधन है तो वो कभी लोग सभा कर चुनाओने हैं... ली लड़े हैं। यहुण भीन हाजेहाज। लालो की जो आफ़ धाली सफमय आउ Ś्वा.. पतनी बेटा बेटी अपने पहरी बार लोग बोलने हैं कि रूड़ी जी सड़क पर उत्रे हैं उपना लाइफ कर रहे हैं लोग को बता रहे हैं कि हम मेहनत कर रहे हैं लडाई ऐसे अगर कास समय करें में बराबरी की है चंडरीका राय को टिकट देने को लेके तियस प्रता है नोके तियस प्रता प्रताप पर लगने आज और को कोई असर तो नहीं है उससे और चंडरीका राय को सहनु उनके फादर वहीं से सीम रहा है, वो भी बड़ा परिवार है, लेकिन फर्क यह है कि जो लागातार तिजप्रताब उनके खिलाब बोल रहा है, तो जो परिवार का जगड़ा है, वो तो सड़क प्याहिए रहा है, अब कल ही वो ट्वीट कर दिये, अपने ससुर के खिलाफ की नहीं, ससुर जी मेरे बारे में जूट बोल रहा है कि हम फीट से फैंली के साथ जूट हैं, इसका असर तो पढ़ता है प्रचार पलें, इसका कोई वोट पर कोई असर नहीं है, चुकि तेजवी लगातार उनके लिए काम कर रहा है, कल रोट सो किये, आज ही उनका रोट सो ह लालू परिवार चाहता भी है कि वो सीट मेरे पास काया है, कल इस तरीके से तेजवी परताब जहानावाद में तेजवी पर कमेंट करते हैं, हाला कि नाम नहीं ले लेकिन उनने कमेंट ही किया कि लालू जी एक दिन में दस पंदरह से बीच सभाएं करते थे, नहीं ठकते पापा उनके पॉलिटिकल कैलिवर को दिखते वे पहले उनको खिनारे हर चुके हैं, तो तेजवी का मोटा मोटी है, पार्टी पर संगठन पर सब पर अपना अधिपत्त है, अब उसको लगातार तेजवी परताब चिनौती देके अपना कुछ साधना चाहते हैं, जो कि अ दल छोड़ दिया है, सकील अहमद हैं, और जो महागरबंदन के उमिद्वार हैं, उनके लिए क्या इस्ति रहेगी? कि जब माई वोड दो अन्र पार्टी वें बढ़ जागा तो फिर तो जो इसकी केंड़ेट हैं वियाईपी को तो फिर बहुत बहुत कम जोड़ हो जाएंगे, त्रिकोनिय क्या अंतिम होते होते हैं, अगर बहुत लुकसात ने दिया तो आमना सामना सकील अहमद से हो जाए नहीं होती, तो पारश जी को क्यों वो खड़ा करते हैं, चुनोती तो है ही, चुकि उनके जो बगल वाले छेतर के उनके सहयोगी MP थे, रामा सिंग वो अपने टीम को लेके, जो जो छत्रिये वोट को वेमेरेश करें, वो लगातार उनके खिलाफ गुम रहे हैं, डेली नर पारस बहुत दिनों बाद निकले हैं, आज वो घूम भी रहे हैं, सीता मधी के बारे में क्या है, वहाँ इस तरीके से जाडियू में टिकट के लिए अदला बदली हुआ, फिर बाद में बीजे पीसे सुनिल कुमार पिंटू गये हैं, और वहाँ भी बिरोज जिलना में टिकट मिल गया है, वो इसको टिकट में अवरण जी ने जब छोड़ दिया, तो वहां अग्दम बराब कांटे के टकर, वहां मतलब अभी आप कुछ कह नहीं सकते हैं, एक तिस्रा कुन मानाने का प्रास करेक हैं, अमित चौधरियू, माध्वजी लेकिन हमको नहीं हैं, नए उमिदवार हैं, क्या लगता है कि महां पर टकर है या फिर सिधाग, सही मायने में वियाईपी के जो अगुआ है, मुके सहन ये जो कहते हैं कि हम मलाहों के बहुत बड़े नेता हैं, उनकी मलाह के नेतागीरी का असल फैसला वहीं होना है, दोनों तरफ यही निषाद हैं, तो वहीं साबित होना है कि बीजेपी के साथ निषाद है कि वीईपी के साथ निषाद है कि इसलिए वह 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 से रूंगे लिए बहुत हो गई है, आप इन उसन पूरे एलेक्ट अलग लग इलाकों में गय इक है क्या लग रह इस बार जो बोटर का जी मिज किस तरीकिये का दो हज़ार चोड़ा में था मोदी लहड था और भी लख न जप नहीं हम इसको दूसरे अर्थ में लगर नहीं था चौड़ा में すपार ता कि कॉंग्रेस के दस साल के उसासन को हटाना था तो सब लोग एक पर इक टरफा भोट के मोदी के लिए इस बार भी ल लेकिन जो उनका रास्टवाद का इशू है, उसका असर गाउं गाउं में है, चाहे यूथ हो, महिला हो, जो उजवला है, गैस वाली होजना है, ये रधानमंत्री जो आवास होजना है, उसकी उजना है, तो इसका असर है, ऐसा नहीं है, लेकिन अगर ये मेरा माना कि अगर मह सबीन्टी थट्टी आप हला थे है यह सवाल बिल्कुल सही है कि Laluigator अगर बाहर रहे तो फिर भीजा नहीं हूद है तो नहीं से अम कहां आप अट कमई दिख रही है कि लालो परसाद के नहां होने की पहली कमी है कोडिनेशन पता ही नहीं चल रहा है कि कॉंग्रेस, राज़द, वियाएपी, रालोसपा और हम एक साथ हैं पांचों पार्टी के जो नेता हैं कभी साथ बैठते ही नहीं है अगर जहां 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 को मालते हैं सारण में चारो सीट पर राज़द है सांथ नहीं आज रहा हैं कि इस splits दो हैं तॉपर राम पिलाज़ जीर रहते हैं नितीशजी रहते हैं इसका अखर तो पड़ता हैं कॉड़नेशन की बहुत कमी है और कोई कड़ावर निता नियता नहीं जो पांचों को जोड सके जनता उनके साथ थी, लेकिन आपको बताना पड़िया है कि हम अपने सामने वाले के में मजबूती से मुकाबला कर रहे हैं, वो दिखने रहा है, कौर्डिनिशिक ने बहुत कमी है। तो क्या लगता है, जैसे कि अभी लोग सभा चुनाव चल रहा है, 2020 में विधान सभा चुनाव आना है, लारु जी के जो सितिह अगर बाहर नहीं आते हैं, तो तेजस्वी पर साड़े देश की निगाहें लगी हैं, पार्टी की निगाहें हैं, पड़िवार की निगाहें, त तेजस्वी इस तीज को फुल्फिल करने में इस जो पर चुनाव पड़िनाम आता है, तो उससे हम क्या समझेंगे, कि लिटम स्टेज तो एक समी फाइनल मैंस तो है, लारु जा तेजस्वी के लिए है, अगर तेजस्वी अपना चार से सीट आठ नहीं कर पाते हैं, या मा विधान सबाद चुनाओ का समीकर अंतियार किया है, मेरे पास है, मला को जोड़ो, सहनी को जोड़ो, कोईरी को जोड़ो, तो उस वहा को जोड़ो, हम को जोड़ो, मुसर को जोड़ो, वो उस हिसाब से काम कर रहे है, वो लोगसभाद चुनाओ भी विधान सबाद नहीं पाया, Congress चाहरे थे 12 सीट, यह चाहरे थे 6 सीट, तो बीच-बीच के काम हो तो ठीक है, यह लोग मोधी के खिलाब सब लोग एक जूट है, लिकिन उसका अशर फिल्ड में दिखने रहा है, तो क्या यह लब मान के चले कि यह तैयारी जो उनकी 2020 की चल रही है, जो गड़ बनायागा, उस गड़ बनायागा, उस गड़ बनायागा, उस के साथ जाएंगे, मंत्रीपद मिल जाएगा, कुछ बड़ा उनकी काम भी जाएगा, तो उता ही रहा है, कॉंग्रेस और राज़त को छोड़ दें तो बाकि तीनों पार्टियों पर कोई मिस्वासे नहीं कि कब इनके साथ हैं और कब नहीं महागडबंदन का जो रिजल्ट है जो इस चुनाओ का जो पड़िनाम आएगा उसके बाद आपको लग रहा है कि महागडबंदन पर फिर नए सीरे से मोर्शाबंदी होगी और नए लोग भी जुटेंगे और खासकर मान जी और कुस्वाहा फैक्टर इनके लिए कि इतना सही सावेत होगा अगर अगर चालीस में पंदर स्ट्रीट से कम आया तो मेरा माना कि महागडबंदन में तूट हो जाएगा अगर इलो पंदर से उपर आ गया तो इनका कुनबा और बढ़ेगा तब तब क्या ऐसे छेत्र में ये दिख रहा है कि कुस्वाह के आने से कुस्वाह ले ले रहा है उपंदन कुष्वाह की जो अभी 19 सीटों पर चुना हुआ है लेकिन वह अपना बोड राजयत के कनिट पर ट्रांसपर ने करा पा रहा है वही हाल मुगे सहनी का है इलो अपनी अपनी जादी का बोड तो अपने लिए ले ले रहा है लेकिन वह यह लोग रा राज़ात को में दुआर पर कनवर्ट ने करा पा रहा है जबकि राज़ात का जो माई समीकरन इनलों के साथ एड़ हो रहा है ये जब तक दो तरफा एड़ नहीं होगा तब तक तो नुकसान तो हो नहीं है पिल्कुल हमारे साथ इंद्रभूशन थे जो बता रहे हैं थे किस तरीके से 19 सीटों पर चुनाओ हो चुका है और 6 माई को 5 सीटों पर चुनाओ होना काफी महत्वपूर्ण है सारन की सीट है हाजी पूर्ग सीट है मुझःपर पूर्ग की सीट है मदुवनी है सीतामारी ये लिएली फोर्ग